हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे चलेंगे, academic psychology in India. इसमें हम सबसे पहले ये बात करेंगे कि कौन सी आ, कौन कौन से साइकोलॉजिस्ट ने अपनी कंट्रीब्यूशन दी psychology को एज ए साइंस बनाने में। और इसमें से क्वेश्चन आते हैं हिस्ट्री में से अरेंज करने के लिए बोलते हैं आपको सिंपल से कि कौन सी यूनिवर्सिटी पहले आई थी, कहाँ कौन से एरिया में पहले psychology as a subject introduce हुआ था, ठीक है। तो ये मैं बिल्कुल एक सिंपल सा कंसेप्ट बना के आपके लिए लाई हूँ। चलो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या आ गया कि जो फ़िलासफ़ी है, जो psychology है, वो क्या है, एक फ़िलासफ़ी का ही ऑफ स्प्रिंग ऑफ स्प्रिंग है, ठीक है। और सबसे पहले 1870, ये डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि कौन सा फर्स्ट लैब कहाँ पे आई और कौन से ईयर में आई, इंडिया में फर्स्ट लैब कहाँ कहाँ पे आई, एशिया में फर्स्ट लैब कहाँ पे आई, ठीक है। जो क्वेश्चन आएंगे इसमें इस टाइप के ही आएंगे। और क्या क्या क्वेश्चन आए हैं लास्ट ईयर्स में मैं आपको वो भी साथ साथ में बताती चलूँगी। सबसे पहले विलियम वुंट कौन थे? 1879 में यूनिवर्सिटी ऑफ लिप्सिंग में जर्मनी में सबसे पहली psychology की लैब किसने ओपन की थी? विलियम वुंट ने, ठीक है। और इन्होंने मेन इनका किस पे वर्क था, मेनली स्टडी क्या, सेंसेशन एंड फीलिंग। ये क्वेश्चन भी एक बार आया। विलियम वुंट ने चार टाइप चार ऑप्शन आपको दिए थे कि उनकी स्टडी किस मतलब क्या थी, तो उनकी मेन स्टडी किस पे थी, सेंसेशन एंड फीलिंग पे थी। और ये एडवर्ड टिचनर, ये कौन थे, विलियम वुंट के स्टूडेंट थे। इन्होंने क्या प्रपोज किया था, फोकस किस पे दिया था अपना, कॉन्शियसनेस पे। और जो थ्री स्ट्रक्चर मॉडल है पर्सनालिटी का, वो भी किन्होंने दिया था, एडवर्ड टिचनर ने दिया था, ठीक है। फिर आ गया आपके विलियम जेम्स, इन्होंने पब्लिश किया था प्रिंसिपल ऑफ psychology 1890 में। ये मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि एक बार क्वेश्चन आया था, उसमें आपको दिया था यूनिवर्सिटी ऑफ लिप्सिंग और principle of psychology, Calcutta university, Madras university, Patna university, आपको उनको अरेंज करना था। अगर आप डेट्स याद रखोगे तो उधर आपको आसानी हो जाएगी, पता होगा कौन सा पहले आया और कौन सा बाद में आया, ठीक है। पहले आपका ये आ गया यूनिवर्सिटी ऑफ लिप्सिंग आ गई, फिर उसके बाद आपका ये आ गया प्रिंसिपल ऑफ psychology, ठीक है। अब हम करते हैं इंडिया की बात, एशिया की, इंडिया की, ठीक है। Pre independence, the first psychology department was establish in 1916। जो आपका फर्स्ट psychology लैब इस्टेब्लिश हुआ था वो 1916 में हुआ था, कहाँ पे, calcutta university में। तो मतलब इस सबसे पहला जो इंडिया में psychology के रिलेटेड कुछ भी काम स्टार्ट हुआ वो कहाँ पे हुआ था, calcutta university में। श्री अरविंद श्री आशुतोष मुखर्जी कौन थे, उनके calcutta university के प्लानिंग हेड थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने डिसाइड किया कि वो जो एक्सपेरिमेंटल psychology है उसको पीजी कोर्स में एज ए स्टडी इंक्लूड करेंगे, ठीक है। कहाँ पे, calcutta university में।
और ये जो यूनिवर्सिटी थी calcutta university, यहाँ क्या था, ये इधर जो आपका एक्सपेरिमेंटल psychology पे वर्क होने लगा था या लैब बनी थी, वो क्या थी, सेकंड एक्सपेरिमेंटल लैब थी एशिया में और ऐसे थर्ड, क्योंकि पहली कहाँ पे थी जर्मन में और सेकंड कहाँ पे थी जापान में। पर जो जापान की थी वो एशिया की पहली थी, तो जो आपकी कलकत्ता की बनी वो एशिया की सेकंड लैब बनी एक्सपेरिमेंटल लैब, ठीक है, psychology की। कब थी ये, 1903 में, और कलकत्ता की 1916 में, और 1879 में क्या थी आपकी जर्मन वाली। और जो डॉक्टर ब्रिजेंद्र नाथ सील थे, ये क्या थे, प्रोफेसर थे, और इन्होंने ड्राफ्ट किया सिलेबस 1905 में और इस्टेब्लिश की जो फर्स्ट लैब थी डिमॉन्स्ट्रेटिव पर्पस के लिए, ठीक है। किसकी रिक्वेस्ट पे, सर आशुतोष मुखर्जी की रिक्वेस्ट पे। फिर उसके बाद 11 साल के बाद क्या हो गया, ये जो लैब थी इसको क्या किया, अपग्रेड किया और इसको पहला psychology का डिपार्टमेंट बना दिया गया। और इस डिपार्टमेंट में क्या था, द डिपार्टमेंट ऑफ क्या बोला इसको, एक्सपेरिमेंटल psychology. अब देखो इधर तक लैब थी, बट ये डिपार्टमेंट कब बना, 11 साल के बाद, और किसकी लीडरशिप में, किसके अंडर बना, कौन था हेड तब, नरेंद्र नाथ सेनगुप्ता। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चेयरपर्सन कौन थे, नरेंद्र नाथ सेनगुप्ता। अब इनकी आगे और भी बड़ी सारी कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, ठीक है। पर जो psychology लैब आपका psychology डिपार्टमेंट में कन्वर्ट हुआ वो किसके अंडर हुआ, नरेंद्र नाथ सेनगुप्ता। अब आ गया ये जो लैब था, इसमें मेन वर्क क्या हो रहा था, डेप्थ परसेप्शन पे, साइकोफिजिक्स पे और अटेंशन पे। फिर आ गया आपका 1923 में क्या हुआ, जो psychology है was introduce as a separate science in the Indian Science Congress. अब इसके बाद ये जो मैंने हाईलाइट किए हैं ये मेन पॉइंट है आपके, कि जो अरेंज करने के लिए आते हैं आपको कि असेंडिंग या डिसेंडिंग में करो। Indian Congress science, Indian Science Congress में क्या हुआ, जो psychology है ये क्या आ गया, एक इंडिपेंडेंट ब्रांच बन के आ गया साइंस की, ठीक है, कब, 1923 में। फिर इंडियन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन 1924 में आई और इंडियन जर्नल ऑफ psychology 1926 में आई। कांग्रेस 23 में आई और साइकोलॉजिकल एसोसिएशन आपकी 24 में आई और इंडियन जर्नल ऑफ psychology 1926 में आई। और ये सारा काम किसके अंडर हो रहा था, नरेंद्र नाथ सेनगुप्ता के, ठीक है, ये उनका टाइम ही चल रहा है इधर। और जो calcutta university है उसको हम क्या बोलते हैं, alma mater of psychology in India. फिर क्या हुआ, जो सेनगुप्ता थे ना वो विलियम वुंट के क्या थे, स्टूडेंट थे। तो उन्होंने क्या किया, calcutta university को छोड़ दिया। उसके बाद उधर कौन हेड आ गया, गिरिजेंद्र शेखर बोस, ठीक है। पहले ये थे हेड, फिर उसके बाद क्या आ गया, गिरिजेंद्र शेखर बोस। ये क्या थे, एक मेडिकल डॉक्टर और साइकेट्रिस्ट थे, और क्या था इनका क्लोज कॉन्टैक्ट था सिगमंड फ्रायड के साथ। तो इन्होंने क्या किया, साइको एनालिसिस को प्रमोट किया। और एक इनके बारे में इंपॉर्टेंट बात, ये जो थे ये क्या थे, फर्स्ट इंडियन थे, मतलब इन्होंने क्या किया, पीएचडी रिसीव की calcutta university से, और इनका ये क्या था, रिप्रेशन था इनका कंसेप्ट, ठीक है। और ये जो पहली पीएचडी थी इंडियन यूनिवर्सिटी से, ठीक है, वो किसने की थी आपकी, गिरिजेंद्र शेखर बोस ने रिप्रेशन पे। 1922 में क्या हुआ, इन्होंने गिरिजेंद्र शेखर बोस ने क्या किया, एक साइको एनालिटिक सोसाइटी बनाई और दो साल के बाद वो क्या बन गई, इंटरनेशनल साइको एनालिटिक सोसाइटी, ठीक है। फिर इनके अंडर और क्या काम हुए हैं, इनकी आ, आ, ये एक हॉस्पिटल बनाया था, Lumbini park mental hospital Calcutta में 1940 में, और जर्नल समीक्षा आई थी, इनकी ही थी वो, गिरिजेंद्र शेखर बोस की, वो कब आई थी, 1947 में। फिर 1938 में क्या हुआ, एक अप्लाइड psychology की विंग अलग से स्टार्ट हो गई। और इसके साथ साथ देखो 1924 में क्या हो रहा था, ये आपकी सेकंड ओल्डेस्ट psychology है, साइको डिपार्टमेंट ऑफ psychology है, जो कहाँ पे था, establish at the university of Mysore, और इसके हेड कौन थे, एम वी गोपलेश्वर, ठीक है। इधर 1998 तक क्या होता कि जो एमए की डिग्री है वो एमए की डिग्री मिलती थी psychology में, बट 1998 के बाद एमएससी डिग्री कन्वर्ट हो गई। तो अरेंज करने को आएगा, सबसे पहले आएगी आपकी इंडिया के हिसाब से बता रही हूँ calcutta university, सेकंड आएगी आपकी मद्रास यूनिवर्सिटी, मैसूर यूनिवर्सिटी, ठीक है। मैसूर के बाद आपकी आ जाएगी मद्रास और उसके बाद आ जाएगी आपकी पटना। सीरीज़ याद रखना, कलकत्ता, मैसूर, मद्रास और फिर पटना। 1943 में क्या आ गई, और ईयर भी याद रखना, कलकत्ता की 1996 है और जो मैसूर है इसकी 1924 है और 43 में आ गई आपकी मद्रास। जो डिपार्टमेंट ऑफ psychology था ये कहाँ से इमर्ज हुआ था, डिपार्टमेंट ऑफ फिलोसफी से इमर्ज हो रहा था, कहाँ पे, यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास में, ठीक है। फिर उसके बाद आ गया जो पोस्ट इंडिपेंडेंट आ गया 1946 में क्या हुआ, जो psychology थी वो यूनिवर्सिटी ऑफ पटना में आ गई और दो फील्ड में आई, एक आ गई आपकी एक्सपेरिमेंटल psychology और डिपार्टमेंट ऑफ अप्लाइड psychology वहाँ भी स्टार्ट हो गया। उसके बाद 1954 में आ गया आपका निमहैंस, बट ये जो निमहैंस है ये 1954 से पहले का आप इसकी हिस्ट्री देखोगे तो आपको 1847 का दिखेगा, बट जब psychology इधर इंट्रोड्यूस हुई या काम होने लगा तो वो कौन सा ईयर था आपका 1954। अब निमहैंस के अंडर क्या हुआ आपका, 1955 में निमहैंस में डिप्लोमा मिलने लगा मेडिकल psychology में और फर्स्ट पीएचडी भी यहाँ पे स्टार्ट हो गई, ठीक है। 1956 में यूजीसी इस्टेब्लिश हो गया और उसका क्या काम था कि सारी यूनिवर्सिटीज़ वगैरह को फंड प्रोवाइड करना, तो ठीक है psychology डिपार्टमेंट्स को भी वो फंड प्रोवाइड करने लगा। और 1960 में आपके 32 डिपार्टमेंट से भी ज़्यादा हो गए थे psychology के डिपार्टमेंट।
और जो ट्रेनिंग ट्रेनिंग मिलने लगी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की कहाँ कहाँ पे, निमहैंस में, रांची, मद मेंटल हॉस्पिटल और इन कलकत्ता, तीन जगह पे मिल रही थी। निमहैंस में, ये शायद मैसूर, ये है बेंगलोर में, और रांची हॉस्पिटल में भी और मेंटल हॉस्पिटल इन कलकत्ता में भी, तीन जगह पे क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की ट्रेनिंग भी प्रोवाइड होने लगी। 1968 में क्या हो गया आपका, Indian association of clinical psychologist establish हो गया। और 1968 में ही Indian council of social science and research, ये आप हायर एजुकेशन के हिसाब से भी याद रख सकते हो, जो आपका ए पेपर है उधर भी ये सब आपका पूछेंगे कि कौन सा यूजीसी के अंडर है, तो ये सारे यूजीसी के अंडर ही थे। और ये जो आईसीएसएसआर था ये क्या कर रहा था, ये मोनिटर कर रहा था रिसर्च के स्टेटस को psychology में और बाकी भी जो सोशल साइंस है उनमें। और जो निमहैंस है इसका पहले नाम क्या था, अब इसका क्या है, national institute of mental health and neuro science, ये अब का नाम है। पहले इसको क्या बोलते थे, all India institute of mental health, ठीक है। फिर नाइनटीन फिफ्टीज़ का आ गया आपका। नाइनटीन फिफ्टीज़ के बाद क्या स्टार्ट हो गया ना, ये डेट्स मिक्स है बट ये इसके साथ साथ ही चल रहा था। 1960 में क्या आ गया कि जो आपका psychology का मेन फोकस किधर होने लगा, सोशल इश्यूज़ की तरफ। जो साइकोलॉजिस्ट थे उन्होंने क्या रियलाइज़ करने स्टार्ट किया कि उनकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो सोसाइटी की तरफ कुछ अपनी कंट्रीब्यूशन दे और जो भी इश्यूज़ चल रहे हैं उन पर कुछ रिसर्च करें। तो उस हिसाब से गार्डन गार्डनर मर्फी थे, ये यूनेस्को के थे। 1950 में इन्होंने एक डेवलप की एक रिसर्च प्रोग्राम जिसमें क्या इन्वेस्टिगेट करने लगे कि कम्युनल वायलेंस का कॉज क्या है। और इन्होंने एक बुक बन लिखी थी तब, in the mind of man 1953 में। ये बुक भी इंपॉर्टेंट है, तब की जो भी बुक्स हैं वो इंपॉर्टेंट है। In the mind of man, इसमें इनो इनको मतलब जो भी इन्होंने बुक लिखी उसका जो भी मटेरियल था कि उसमें बाकी साइकोलॉजिस्ट ने भी अपनी पूरी कंट्रीब्यूशन दी। फिर क्या हुआ, जो ग्रोथ हो रही थी psychology की वो यूनिवर्सिटी के बाहर भी होने लगी। The Ahmedabad textile industry research associated ये इस्टेब्लिश हो गई 1955 1950 में। इसको हम क्या बोलते हैं, अटीरा। इधर क्या थी, कमला चौधरी थी, उन्होंने क्या किया, एक लार्ज स्केल सर्वे कंडक्ट किया था जो कि किसकी स्टडी थी, मोटिवेशनल प्रॉब्लम्स की। और 1950s के बाद जो भी आपकी मोटिवेशनल थ्योरीज वगैरह आई हैं, अचीवमेंट वगैरह की, वो इसके बाद ही आने लगी हैं, ठीक है। तो इन्होंने मोटिवेशनल प्रॉब्लम पे स्टडी की, एक सर्वे किया था, बड़ा लार्ज स्केल सर्वे था वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, ठीक है। फिर आ गया आपका निमहैंस। निमहैंस को कौन फॉलो करने लगा, hospital of mental disease in Ranchi, ठीक है, कब, 1962 में। और जो इंडियन आर्मी फोर्स थी उन्होंने भी अपना इंटरेस्ट शो करना दिखा दिया था किसकी तरफ, साइकोलॉजिकल टेस्ट की तरफ। और जो साइकोलॉजिकल रिसर्च विंग थी of defence science organised was setup. और 1949 में क्या हो गया, साइकोलॉजिकल रिसर्च विंग भी क्या हो गई आपकी, सेट हो गई, पी आर डब्ल्यू। ये भी आपको हायर एजुकेशन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कौन से ईयर में हुई थी और कहाँ पे हुई थी, ये हुई थी दिल्ली में।
फिर आ गया आपका an applied field that began to grow after independence. एक अप्लाइड फील्ड जो 1947 आपकी इंडिपेंडेंस के बाद क्या हो गया, बाहर आके सामने आने लगी, वो कौन थी आपकी इंडस्ट्रियल psychology. सबसे पहले आपकी एक्सपेरिमेंटल psychology आई थी, फिर अप्लाइड आई थी, फिर आपकी सोसाइटी की तरफ मोटिवेशनल काम होने स्टार्ट हो गए थे और क्या हुआ था, इंडस्ट्रियल psychology आई थी। इसमें क्या था, लेबर मैनेजमेंट रिलेशनशिप या ऑर्गेनाइजेशनल एफिशिएंसी के बारे में पढ़ा जा रहा था और साइकोलॉजिकल रिसर्च प्रोजेक्ट आ रहे थे जॉब एटीट्यूड पे, वर्क इंसेंटिव पे, एब्सेंटिज्म पे, जॉब सेटिस्फेक्शन पे। और जो गोंगली थे 1961, उन्होंने बुक लिखी थी इंडस्ट्रियल प्रोडक्टिविटी एंड मोटिवेशन। और एम सी क्ले की थ्योरी आई थी अचीवमेंट मोटिवेशन की, ये आपने मोटिवेशन में भी पढ़ी होगी, ये कब आई थी 1961 में। और जैसे जैसे शिफ्ट हो रहा था रिसर्च कहाँ से, जो इंडस्ट्रियल से ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की तरफ, और इससे क्या हो रहा था कि इन जो साइकोलॉजिस्ट थे उनका इंटरेस्ट बढ़ रहा था कि वो जो बाकी स्फेयर्स हैं ऑर्गेनाइजेशन के उनकी एक्टिविटीज़ पे भी क्या करें, रिसर्च करें। तब क्या क्या मेन कंसेप्ट सामने आ रहे थे, communal communal and caste conflict being problem in India, और सोशल प्रेजुडाइज पे आ रहा था, इंटर ग्रुप रिलेशंस पे आ रहा था, socialization of Indian child emerge as a major research interest, ठीक है। इन ये चीज़ें क्या हो रहे थे, ये कंसेप्ट मेजर रिसर्च प्रॉब्लम बन के सामने आ रहे थे और इन पे काम हो रहा था। फिर आ गया आपका 1990, तो इधर क्या हो गया, एक क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी। क्राइसिस क्यों हो गया आइडेंटिटी का? सबसे पहला कारण तो ये था कि जितने भी जो भी हमारे साइकोलॉजिस्ट थे उनका बैकग्राउंड क्या था, फिलोसफिकल था, और जितने भी कोई अलग से psychology किसी ने पहले से तो पढ़ी नहीं थी, तो जो भी मतलब फिलोसफी के बच्चे थे या तो वो psychology लेते थे या फिर जितने भी आपके प्रोफेसर या जो भी आपको प्रोफेशनल मिलते थे तो उनका बैकग्राउंड फिलोसफी था। तो पहला मेन कारण ये था। दूसरा क्या था कि जो इंडियन psychology थी या इंडियन रिसर्च थी वो किसको कॉपी कर रहे थे, वेस्टर्न रिसर्च को कॉपी कर रहे थे, और जो वेस्टर्न रिसर्च या उनके मेथड हैं वो इंडिया पे अप्लाई नहीं हो रहे थे, ठीक है। इंडिया की जो सोशल रियलिटी है उन मेथड से हम उनको अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे थे, तो इधर से क्या हो गया, एक क्राइसिस आ गया आइडेंटिटी में। और जो के जी के के जी अग्रवाल है 1973 में, इन्होंने क्या बोला, जो psychology है उसको इंडिया में अडॉप्टोलॉ अडॉप्ट अडॉप्टोलॉजी बोला, अडॉप्टोलॉजी, ठीक है, मतलब अडॉप्ट करी गई। 1977 के बाद क्या हो गया, इंडिया ने ये रियलाइज़ किया कि हमें खुद की आइडेंटिटी कुछ होनी चाहिए हमारी, ठीक है, जब ये सारे इश्यूज सामने आने लगे। द प्रोसेस ऑफ फिर क्या आ गया आपका कंसेप्ट इंडिजन इंडिजिनेशन, इंडिजिनेशन, ठीक है, मतलब अपनी देश की मिट्टी से निकला हुआ या प्रोसेस ऑफ बीइंग समथिंग, कुछ अपने कंट्रोल में करना। इन्होंने सोचा कि अब ये जो psychology है हम उसको अपने हिसाब से चला के, मतलब ऐसा कुछ हो कि तभी काम आएगी ना अगर वो हमारी मतलब अपने देश की प्रॉब्लम सॉल्व करने में हेल्प करेगी या हमें कुछ फ़ायदा देगी, तभी उस सब्जेक्ट को पढ़ने का फ़ायदा है। तो उस चीज़ को वर्क में लाने के लिए इन्होंने क्या कंसेप्ट लाया, इंडिजी इंडिजिनेशन, ठीक है। इसमें क्या क्या होने लगा आपका, तब प्रॉब्लम ओरिएंटेड रिसर्च होने लगी, क्रॉस कल्चरल psychology सामने आई, इंडियन psychology रिसर्च होने लगी, ठीक है। और इससे क्या हुआ कि जो इंडिया था वो एक सिर्फ जब जब ये कंसेप्ट आ गया ना कि मतलब ये काम नहीं कर रहा है, उसके बाद जब इंडिया ने अपना psychology को psychology की तरफ ध्यान दे के रिसर्च करने स्टार्ट की अपने हिसाब से, तो क्या हुआ, क्या कंसेप्ट सामने आए कि इंडिया सिर्फ जो नेचर थी पर्सन की या उसका कॉज या कॉन्सिक्वेंस या उसके कंडक्ट, सिर्फ उसको अंडरस्टैंड नहीं कर रहा था, बल्कि जो उसके मेथड क्या है, मेज़र क्या है कि measure of transforming the person कहाँ पे, purest measure of transforming the person in the perfect, मतलब एक इंसान कैसे परफेक्शन परफेक्शन की तरफ जा सकता है, कैसे वो कुछ जान सकता है, या उसकी हैप्पीनेस क्या है, उसकी फीलिंग्स क्या है, ठीक है, इन सब पे भी वो काम करने लगी इंडियन psychology. और जो इंडियन psychology है उसका मेन फोकस किस पे है, इनर सेल्फ की तरफ, जो कि क्या है, subjective method of self verification बोलते हैं जिनको हम। और जो फैक्टर हैं जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया था कि चेंज आए इंडियन एटीट्यूड में या परसेप्शन में, किसको लेके, इंडियन psychology को लेके, वो क्या थे मेन, कि सबसे पहला फैक्टर ये था कि जो फेलियर था वेस्टर्न psychology का इंडियन प्रॉब्लम्स के साथ डील करने का, ठीक है, ये पहला फैक्टर था। दूसरा था कि जो ग्रोइंग पॉपुलैरिटी थी योगा और बाकी स्पिरिचुअल सब्जेक्ट्स की, कहाँ पे, इंडिया के बाहर, ठीक है। और जो सेकुलर नेचर था इंडियन psychology का। और फोर्थ आ गया आपका कि जो इंडियन psychology थी वो एक इकोनॉमिक पावर बन के सामने आ रही थी, ठीक है। और अब जो न्यूली इमर्जिंग psychology है वो किस पे रूट करती है, आपकी traditional Indian thought and practice पे। तो ये था आपका academic psychology in India. और इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं थी, बस ये कहानी जैसे थी, अच्छे से पढ़ लोगे, थोड़ी डेट्स याद कर लोगे कौन सा कब आया, तो इस टॉपिक में कुछ भी मुश्किल नहीं है। सबसे पहले याद रखना, सबसे पहले आ गई आपकी इंडिया में calcutta university आई थी, फिर आपकी मैसूर आई थी, फिर उसके बाद आपकी मद्रास आई थी, फिर आपकी पटना आई थी। UGC सेट हो गया, उन्होंने फ़ंड प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दिए। 1954 में निमहैंस में स्टार्ट हो गया, 55 में निमहैंस में आपको डिप्लोमा मिलने लगा मेडिकल psychology में, पीएचडी स्टार्ट हो गई। और जो ट्रेनिंग थी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की वो कहाँ कहाँ पे शुरू हो गई, निमहैंस में स्टार्ट हुई थी, जो कि कहाँ पे बेंगलोर में, रांची में स्टार्ट हुई और कलकत्ता में स्टार्ट हुई। फिर 68 में आपके IACP और ICSSR स्टार्ट हो गए। फिर उसके बाद आपके social Psychology पे काम होना स्टार्ट हो गया। इंडस्ट्रियल psychology एज ए मतलब एक फील्ड बन के सामने आ गई।
और आपका ये साइकोलॉजिकल रिसर्च विंग एक अलग से सामने आया, ऑर्गेनाइज हुआ 1949 में। फिर उसके बाद मेन पॉइंट आ गया आपका कि अचीवमेंट थ्योरीज आने लगी, ये वर्क होने लगे सारे। फिर आइडेंटिटी क्राइसिस आ गई। क्यों आ गई? क्योंकि मेनली बैकग्राउंड फिलोसफी का था psychology वाले बच्चों का, और क्या हो रहा था कि वो वेस्टर्न उसको कल्चर को फॉलो कर रहे थे, कल्चर मतलब वेस्टर्न psychology को फॉलो कर रहे थे जो कि इंडिया पे नहीं अप्लाई हुई जा रही थी। फिर अग्रवाल, ए जी के जी अग्रवाल ने psychology को क्या बोल दिया, एडोप्टोलॉजी बोल दिया। 1977 के बाद इंडिया को लगा कि हमें खुद की एक आइडेंटिटी होनी चाहिए, बस फिर काम स्टार्ट हुआ और इंडिया एज ए सब मतलब इंडिया में psychology पे फोकस होने लगा। और फोकस किस पे होने लगा, इनर सेल्फ पे होने लगा। सब्जेक्टिव मेथड थे सेल्फ वेरिफिकेशन के, और कुछ फैक्टर्स आगे जो कंट्रीब्यूट करते हैं कि इंडिया में क्यों psychology एक मतलब ब्रांच बन के सामने आई थी फिर। ठीक है, तो ये था आपका academic psychology in India. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी करें। Thank you.